आलू के पौदे के सनरक्षन के लिए समय समय पर कीट नाशक दवाओं का प्रयोग करना ज़रूरी है जिससे फसल को नुकसान होने से हम समय पर बचा सकते हैं दीदी, आलू के खेती में बीच चुनाब से लेके अभी सिचाई तक जे भी काम कैली बहुत अच्छा लेकिन एकरा उपर दवा के चिरकाव भी कर लिए है की ना भाईया अभी तक तो कोई दवा के चिरकाव ना कर लिए हैं कुहासा के मौसम में आलू के फसल पर जुलसा रोग लागे के संभाव ना रही है एक खातेर दवा के चिरकाव जरूरी होई है आप भाईया आप तो कुछासा लाया के सुरू हो गे लें। जुलसा से पच्छे के लेल कौन दवा लगताई से बताईयाओ। भाईया फ़सल तभी अच्छा है, जुलसा रोग ना लागा लहा। साबधानी के रूप में मेंको जेव यूक्त दवा के छिरकाव सुरू कर दू। भाईया दवा छिरकाव के तरीका तेका हमना सही से बता दू। हाँ भाईया। एक कठा अलू के फसल के लेल, दस लीटर पानी में 20 गराम मेंको जेव दवा के पड़ियोग करेके चाहिए। दिदी, दावा तो हम साथ ही लेले जाईत रह ली हा अपना काम से, लेकिन ये स्प्रेय मसीन और पानी के वेवस्था कर अपता हां के हम सही से तरीका के बारे में, छिरकाव के तरीका के बारे में आहां के बता दे है। हां भया, रुकूं हम पानी ये दावा मसीना भीये लेके हम आवाई छे ठीक है बगले में तो घर है, जल्दी सी आओ नगा अले ये दी मसीना पानी ठीक है निरी दावा मिलावे से पहले दास्ताना जरूरी है जेकी हम पहिर रहल छे ठीक है, निरी तो दावा मिलावे से पहले दीदी दास्ताना जरूरी है ठोडा पानी डाल लए था दी दावा मिलावे से पहले दीदी, एक खपा में पांच गराम दावा अटाई छेए ठीक है ग्राँ पानी दयाकी घुल्व तयार होज़ी है पानी डालके मिला रह लिए एंए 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 व्यों व्यों बीक्टा भूंए है रहा है कर दो है कि अ मिल अच्छा से डिदी दावात अब हुरूर के तयार कर ले ली आपधा छिरकाव करे से पहले मास्क पहेड लई छी ओक राबाद दवा छिरकाव शुरू करते हैं दिदी दवा के छिरकाव आई तरह से करव कि पत्ता से लेके ताना तक पूरा भीग जाए देख रहा लिया ना हाँ भया अहां तो दवाई छिलिक के बताद लियाई बहुत बहुत धन्ने बात आहां के लेकिन अब बताईयो कीज़े अब करे दिन के बाद फ्हेने में दवाई हम छिट सकाई छिए अब आप तो समझ गया होंगे कि कीट नाशक का उपयोग आलू की खेदी में कितना महत्वपूर्ण होता है जिससे हम अपने खेद को रोग मुक्त कर सकते हैं झाल झाल